Good morning students. I am Anuradha Rajput, your science teacher, and today I will teach you chapter 14 water. आज हम पढ़ेंगे चैप्टर फोर जिसका नाम है वाटर या जल। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे what is water water होता क्या है? तो it is a natural gift. The first point is water is an inexhaustible और renewable natural resource. Three fourth of earth surface is covered with water. Nearly 70% of our body is made up of water and the rest is solid matter. Water is essential for life. Water which is fit for human consumption is known as fresh water or potable water. Only 2.6% of total water is fresh water. Only 0.01% of the total water reaches human and animals. जो वाटर होता है वो एक रिन्यूएबल नेचुरल रिसोर्स है और अर्थ सरफेस का थ्री फोर्थ जो पार्ट है वो वाटर से कवर है। अगर हम बात करते हैं अपनी बॉडी की तो हमारी बॉडी में सेवेंटी परसेंट वाटर होता है और जो बाकी का थर्टी परसेंट होता है वो सॉलिड मैटर होता है। वाटर हमारी लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और वह वाटर जो ह्यूमन कंजप्शन के लिए फिट होता है उसे हम फ्रेश वाटर या पोर्टेबल वाटर या पीने योग्य पानी कहते हैं। जो फ्रेश वाटर है वो ओनली टू पॉइंट सिक्स परसेंट ही है और जो वाटर होता है फ्रेश वाटर सिर्फ zero point zero one percent human और एनिमल्स तक ही पहुंचता है, जो पोर्टेबल है या पीने योग्य है। अब हम बात करते हैं सोर्स ऑफ वाटर की कि वाटर में कहाँ कहाँ से मिलता है। तो वाटर में rain water, ground water, surface water, rivers, streams, lakes and ponds and sea water. Water हमें बहुत जगह से मिलता है। अब हम बात करते हैं स्टेट्स ऑफ वाटर की। वाटर की कितनी स्टेट्स होती हैं? तो water on the earth exist in three states, solid, liquid and gas. जो वाटर होता है उसकी थ्री स्टेट होती हैं, first is solid, second liquid, third gas. Means ठोस, द्रव और गैस। जो सॉलिड स्टेट होती है वो होती है आइस, लिक्विड वाटर और गैस जो स्टेट होती है वो होती है वेपर।
So ice is the solid state of water, water is the liquid state of water, vapor or steam is the gaseous state of water. What is water cycle? The cycle of process by which water circulates between the earth's ocean, atmosphere and land, involving precipitation as rain and snow, drainage in streams and rivers and return to the atmosphere by evaporation and transpiration. जो, अ, वाटर साइकिल होती है उसमें क्या होता है कि फॉर एक्स, अ, जैसे जो अर्थ पे वाटर होता है, चाहे वो रिवर्स के फॉर्म में हो, पॉन्ड हो, सी हो, तो वाटर इवेपोरेट होकर ऊपर की ओर जाता है। सनलाइट की वजह से जो वाटर होता है वो वेपर बन के ऊपर उड़ता है और वहाँ पर जाके कंडेंसेशन की प्रोसेस होती है और ये जो गर्म, अ, जो वेपर होती है वो कोल्ड होके क्लाउड्स बनाती है और जब ये, अ, ठंडा हो जाता है तो ये पानी प्रेसिपिटेशन या रेन के फॉर्म में नीचे आता है। इस प्रकार ये जो साइकिल होती है, मीन्स, अ, ये पानी का ऊपर जाना, क्लाउड बनना और ठंडा होकर नीचे की ओर आना, ये जो साइकिल होती है ये कंटिन्यू चलती रहती है और इसलिए इसे हम वाटर साइकिल बोलते हैं। अब हम बात करते हैं वाटर कंजर्वेशन की, कि वाटर कंजर्वेशन क्या होता है। It is the wise and judicious use of water. जैसा कि हमको पता है कि, आ, जो फ्रेश या पोर्टेबल वाटर है वो एक निश्चित मात्रा में ही अर्थ पर है, तो इसलिए हमारी, अ, ड्यूटी है, हमारा फ़र्ज़ है कि हम पानी का सोच समझ कर सही इस्तेमाल करें। तो पानी को कंजर्व करना, उसको बचा कर रखना, यही वाटर कंजर्वेशन कहलाता है। तो what are the ways of conserving water? The first is get all leaking taps repair. जितने भी टैप्स हैं जो लीक होते हैं उनको रिपेयर कराना चाहिए, उनको सही रखना चाहिए। Use a bucket for taking bath instead of shower. जब भी हम नहाते हैं तो हमें शावर की जगह बकेट में पानी लेकर इस्तेमाल करना चाहिए। Collect rain water and use it for gardening and charging ground water. जो रेन वाटर होता है उसको कलेक्ट करके हम गार्डनिंग में यूज़ कर सकते हैं और ग्राउंड वाटर को रिचार्ज करने में या वाटर लेवल को बढ़ाने में भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा किचन से जो वाटर निकलता है, जैसे हम वेजिटेबल फ्रूट्स को वॉश करते हैं या अदर चीज़ों को वॉश करते हैं, तो इस वाटर का यूज़ हम अपने गार्डन में प्लांट्स के लिए कर सकते हैं।
Wash your cycles, cars etcetera with a bucket of water instead of pipe. जब भी हमें अपनी साइकिल, कार आदि को धोना हो, गाड़ियों को, व्हीकल्स को, तो हमें बकेट में पानी लेकर इस्तेमाल करना चाहिए, ना कि पाइप से, क्योंकि अगर हम पाइप से वाटर को इस्तेमाल करेंगे तो पानी ज़्यादा वेस्ट होता है। Instead of washing the floor use a mop. हमें जो फ्लोर होता है उसको वॉश यानी कि धोने से अच्छा है कि हमें उसको मॉप करना चाहिए, यानी कि उस पर पोंछा लगाना चाहिए, क्योंकि धोने में, फर्श को साफ़ करने में पानी ज़्यादा वेस्ट होता है। इसकी जगह अगर हम मॉपिंग करेंगे या पोंछा लगाएंगे तो पानी कम वेस्ट होगा। इम्पोर्टेंस ऑफ वाटर, पानी की इम्पोर्टेंस क्या है? तो first is digestion of food take place in the stomach when food is mixed with water. Stomach में जो डाइजेशन की प्रोसेस होती है फूड की, तो वो तभी होती है जब जो फूड होता है वो वाटर के साथ मिक्स हो जाता है। Important medium for the transportation of food, oxygen and carbon dioxide in the body. जो वाटर होता है वो हमारी बॉडी में एक इंपॉर्टेंट मीडियम होता है ट्रांसपोर्टेशन के लिए। इसकी हेल्प से food, oxygen and carbon dioxide हमारी बॉडी में ट्रांसपोर्टेशन का काम कर सकते हैं। Water is use to produce electricity. Water का यूज़ इलेक्ट्रिसिटी को बनाने में भी किया जाता है। Number four, water is essential for the germination of seeds. जो वाटर होता है सीड्स के जर्मिनेशन के लिए या बीजों के अंकुरण के लिए ज़रूरी होता है। Water helps in maintaining the body temperature. जो वाटर होता है ये हमारे बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करता है। Excess of water and lack of water. Excess of water, जब पानी बहुत ज़्यादा हो जाए, बारिश बहुत ज़्यादा हो जाए तो क्या होगा? When it rains or snow, some of the water is retained by soil. It caused flood. It affects by damage property and endanger the lives of human and animals. Rapid runoff cause soil erosion. अगर बहुत ज़्यादा अगर बारिश हो जाए तो क्या होगा, ये फ्लड या बाढ़ का कारण बनेगा और जिसकी वजह से हमारी जो प्रॉपर्टी है वो डैमेज होगी और काफ़ी सारे जो ह्यूमंस हैं, एनिमल्स हैं, उनकी ज़िंदगी भी मुश्किल में आ जाएगी। और बहुत ज़्यादा जो बहता हुआ पानी है वो सॉइल इरोजन या मृदा अपरदन का कारण भी होता है। Now lack of water, अगर बारिश ना हो, पानी की कमी हो जाए तो क्या होगा? It is the lack of sufficient available water resources to meet water needs within a region. It causes drought-like condition. It affects by acute water crisis, crop failure, loss of life in all form due to starvation. क्या होगा अगर बारिश नहीं होगी तो सूखा पड़ेगा। सूखा पड़ेगा तो जो खेती है उसमें हमें नुकसान होगा क्योंकि जितनी भी फसलें हैं वो सारी सूख जाएंगी और पीने के लिए भी पानी नहीं होगा, वाटर लेवल कम चला जाएगा और भूखमरी की स्थिति बन जाएगी। तो ऐसा ना हो तो इसके लिए हम क्या करेंगे? Rain water harvesting. Rain water harvesting में क्या होता है? Method of collecting rain water and storing it for use during scarcity. It can be used for several purpose including drinking, washing, gardening and flushing etcetera. जो रेन वाटर हार्वेस्टिंग होती है वो रेन वाटर को कलेक्ट और स्टोर करने का मेथड होती है, जिससे जब पानी की कमी हो तो हम इस वाटर को यूज़ कर सकें। और इस वाटर का यूज़ हम ड्रिंकिंग, वॉशिंग, गार्डनिंग और फ्लशिंग आदि कामों में कर सकते हैं। Water vapour gets added to air by evaporation and transpiration. जो वाटर वेपर होती हैं वो इवेपोरेशन और ट्रांसपिरेशन के ज़रिए एयर में मिक्स हो जाती हैं। The water vapour in the air condense to form tiny droplets of water which appear as clouds. Many tiny water droplets come together and fall down as rain, snow or hail. जो वाटर वेपर होते हैं वो कंडेंस होके उसकी छोटी छोटी जो ड्रॉपलेट्स होती हैं वेपर की वो क्लाउड्स बनाती हैं और बाद में ये जो छोटी छोटी ड्रॉपलेट्स होती हैं एक साथ मिलकर बारिश के रूप में, स्नो के रूप में और हेल के रूप में वापस अर्थ पर आती हैं। Rain, hail and snow replenish water in rivers, lakes, ponds, wells and soil. और जो बारिश का पानी होता है, हेल होता है, स्नो, ये सारा पानी कहाँ जाता है? रिवर्स में, लेक्स में, पॉन्ड्स में, वेल्स में एंड सॉइल में। Excessive rain may cause floods which lack of it for long periods may cause drought. अगर बहुत ज़्यादा बारिश हो जाए तो क्या होगा? फ्लड की कंडीशन आ जाएगी। और अगर पानी की कमी हो जाए काफ़ी लंबे टाइम तक तो सूखे की स्थिति हो जाएगी। The amount of usable water on earth is limited, so it needs to be used carefully. जो अर्थ पर जो पानी है, यूजेबल जो वाटर है, वो बहुत ही कम मात्रा में है, इसलिए हम, हमारी ज़रूरत है कि हम इस पानी को केयरफुली यूज़ करें।
ये आप देख रहे हैं रेन वाटर हार्वेस्टिंग। इसमें रेन वाटर हार्वेस्टिंग में क्या है, ये एक हाउस है, इसके ऊपर जो रूफ है उसमें जो बारिश का पानी कलेक्ट होता है इसको एक पाइप के ज़रिए एक टैंक में कलेक्ट किया जाता है और इसके बाद इसको एक पाइप के ही ज़रिए अर्थ में डाल दिया जाता है, जिससे अर्थ में जो वाटर लेवल है वो बढ़ जाता है और वहाँ की जो हैंड पंप हैं या वेल हैं या जो ट्यूबवेल हैं, बोरिंग है, वो सूखती नहीं है और उनमें बारह महीने पानी आता है। तो रेन वाटर हार्वेस्टिंग की वजह से जो रेन वाटर वेस्ट जाता है हम उसको अर्थ में स्टोर कर सकते हैं और अर्थ का जो वाटर लेवल है उसको इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो इस चैप्टर में हमने समझा कि जो वाटर है वो क्या है, हमारे लिए क्यों ज़रूरी है, उसकी कितनी स्टेट होती हैं, वाटर साइकिल क्या होती है, बारिश कैसे होती है और जो वाटर है हमारे लिए क्यों ज़रूरी है, rain water harvesting, water conservation etcetera. तो I hope कि आपको ये चैप्टर अच्छे से समझ में आ गया होगा और इस चैप्टर को आप लर्न कीजिए और याद कीजिए। Thank you.